मेरे राम जी चित्रकूट में इस प्रकार रह रहे हैं जैसे मानो अमरावती में देवराज इंद्र सच्ची और अपने पुत्र जयंत के साथ रह रहे हो। लेकिन आपको बताऊं, जब कभी भी राम जी को अयोध्या की याद आती है ना, तो राम जी लक्ष्मण जी और सीता जी को छोड़कर थोड़े दूर चले जाते हैं। क्यों रोने के लिए? इनके सामने रोएंगे तो फिर इनको कौन संभालेगा? हाँ, वो स्वामी जी कहते हैं, अरे जब जब रामा अवध सुधी ये करा वो ही ये, तब तब बाल हरि बिलोचन बाहरा जा रही। जब जब याद आती है प्रभु को तब तब नेत्र सजल हो उठते हैं। फिर आंसुओं को पोंछकर आकर भरत जी, लक्ष्मण जी और सीता जी के पास प्रभु उनको समझाते हैं। इधर लक्ष्मण भैया जैसे अभी वेंक की पुरुष घंटों अपने शरीर की सेवा में लगा रहता है, वो जैसे अज्ञानी जीव अपनी सेवा में लगा रहता है, उसी प्रकार लक्ष्मण जी सीताराम जी की सेवा में लगे, जिस प्रकार से मेरे राघव जी सुखी होंगे। लक्ष्मण जी दिन रात लगे हैं। वो स्वामी जी कहते हैं, यहाँ तक तो मैंने आपको सुहावनी राम जी के वन यात्रा की कथा सुनाई, बन जाने की कथा सुनाई। अब उस कथा को सुनता हूँ। कौन सी कथा? गंगा जी के तट से भगवान ने सुमंत जी को विदा कर दिया था, पर बस तो सुमंत्र जी कैसे वापस अयोध्या पहुँचे? भगवान के वर्ड जी के सहयोग से गंगा जी को पार किए तो साथ में निषाद राज गुह भी थे। सिंह वीरपुर के राजाराम जी से कहा, हे प्रभु आपके साथ चलता हूँ, जहाँ तक आप कहेंगे चलूंगा, आपके लिए सुंदर व्यवस्था करके मैं वापस चला आऊंगा। तीर्थराज प्रयाग गए, वहां से भरद्वाज जी की अनुमति लेकर प्रभु निषाद जी के साथ यमुना जी के तट पर पहुंचे। जब आप प्रयाग से चित्रकूट की ओर बढ़ेंगे ना तो यमुना मैया मिलेंगे। बीच पर यमुना जी के तट से भगवान ने निषाद जी को बस विदा किया। मित्र बहुत साथ चल रही है, अब आप वापस जाए, राज जी आपका सोना पड़ा होगा। सुमंत जी वापस आए, गंगा को पार किए और माए बाप क्या देखते हैं, जिन सुमंत जी को राम जी ने तीन दिन पहले विदा कर दिया था, उस मंत्र जी अभी गए नहीं थे। रथ के घोड़ों को रथ से निकालकर एक वृक्ष में बांध दिए हैं, केश बिखरे हुए हैं, धरती पर पड़े हुए हैं और गिरकर केवल गंगा जी की ओर देखकर सुमंत जी, राह माम, राम सिया, लोखाना मुकाला, अली राम, ये वैदेही, हे लक्ष्मण, क्या कभी आप दिखाई नहीं पड़ोगे मुझे? गैग क्यों नहीं सोचने लगे यदि चला गया? और राम जी को अपने पिताजी की याद आ गई और कहीं प्रभु वापस आ गए और गंगा तट पर यदि मुझे नहीं पाएंगे तो राम जी को पैदल जाना पड़े। वहीं बैठे रहे। रथ के जो घोड़े वृक्ष में बैठे हैं, ये घोड़े दक्षिण दिशा में राम जी गए थे गंगा पार करके, ये घोड़े देश की दक्षिणा तेरी। हाँ।
या ही लाला ही, ए घोड़े दक्षिण दिशा में देखकर ही नहीं ना रहे हैं। हिना माने आपस में बात कर रहे हैं, क्या मानो कह रहे हो कहाँ चले गए हो राम जी? आज तक तो इतना देर कभी नहीं भैया, जाते थे, चले आते थे, अब की बार प्रभु कहाँ चले गए कि दिखाई नहीं दे रहे हैं। निषाद जी के सेवक उन घोड़ों के लिए चारा जल लेकर आते हैं, लेकिन आपसे कहूँ, एक भी घोड़े ने चारे का एक दाना मुख्य में नहीं डाला। न कोई जल पीता है, न कोई चारा खाते हैं। घोड़े केवल रो रहे और ऐसे व्याकुल हैं मानो किसी पक्षी के दोनों पंख काट दिए जाएं। और फिर कहा जाए उड़ के दिखाओ, जैसे पंख कटने के बाद पक्षी व्याकुल हो जाए हो। घोड़े व्याकुल हैं। क्यों मेरे रघुनाथ जी नहीं दिखाई दे रहे? ये जीवन में जब हमारे साथ कोई बड़ा रहता है ना, तो हमको आगे बढ़ने में भय नहीं लगता। जब किसी बड़े की छांव रहती है ना, अरे चलो आगे दौड़ते हैं, गिरेंगे तो उठाने के लिए कोई है ना हमारे पीछे, और जब पीछे कोई ना दिखाई पड़े तो यात्रा वहीं पर जीवन की समाप्त हो जाती। निषादराज गुह पहुँचे और सुमंत जी की दशा को देखें तो से भर गए। कहे सुमंत जी, आप तो ज्ञानी है, आप धर्म जानते हैं, यदि आप वही ऐसा व्यवहार करेंगे तो अयोध्या में जाकर घरवालों को कौन संभालेगा? बरबस घोड़ों को वृक्ष से निकालकर रथ में बांधा, सुमंत जी को उठाकर रथ में बिठाया। कहा आप वापस जाइए। घोड़े चलना भूल गए, घोड़े आगे नहीं बढ़ रहे। तो निषाद जी ने अपने सेवकों को साथ में लगाया और कहा कि सुमंत जी को अयोध्या पहुंचाकर आप लोग आए, जैसे रथ गंगा से पीछे अयोध्या की ओर बढ़ा हो। सुमंत जी अपने आप को लगे धिक्कारने, है सुमंत, तेरे से बड़ा अभागा संसार में कोई नहीं होगा। क्यों राम चले गए, तेरा प्राण नहीं गया। इससे बड़ा कौन सा दुख जीवन में आएगा कि तेरा प्राण शरीर का त्याग करेगा। मन दामन अवसर चुका सुमंत, तू अवसर चूक गया। यदि राम के वियोग में आज तेरा प्राण निकल गया रहता सुमंत तो तू अमर हो जाता। केस बिखरे हैं, होठ पर फफोले पड़ गए हैं, गाल पर आंसुओं की धारियां बनी है। मन में सोचते हैं, जाऊंगा महाराष्ट्र तो मेरे पास आने की दशा में नहीं होंगे, जितना मैं जानता हूँ उनको कहीं कहीं आएगी नहीं। सुमित्रा आई तो समझा लूंगा, लेकिन सुमंत जिस प्रकार दिन भर चारा चरने के बाद जब बछिया और बछड़ा घर की ओर चलते हैं और अपने बच्चे की आवाज को सुनकर जैसे गौ में या दौड़कर जाती है।
यदि तुम्हारे आने की सूचना पाकर यदि कौशल्या दौड़कर आकर तुमसे पूछेगी तो तुम क्या कहोगे? तुम कहोगे कि मैंने तुम्हारे बच्चे को वन में छोड़ दिया। ऐसा विचार करते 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 सुमंत जी तमसा नदी के तट पर पहुँचे। अभी दिन था वही रथ से उतरे और निषाद जी के सेवकों को वापस विदा किए और मन में कहें, मैं दिन में नहीं जाऊँगा, मैं क्यों ये कलम की मुख, ये पापी का मुख? कैसे मैं दिखाऊँगा कि मैं राम को वन में छोड़ के आ गया? वही बैठ गए। सुमंत जी का सोच आप दर्शन करिए, जिस प्रकार कल्पना करिए कोई आदमी जीवन भर कमा के और अपनी जीवन भर की कमाई पोटली बना के घर जा रहा हो और रास्ते में उसकी कहीं पोटली गिर जाए, है है उस धन के खोने के बाद जैसे वो व्याकुल होगा। सुमंत जी व्याकुल हैं। कोई पत्नी जीवन भर अपने पति के चरणों को छोड़कर कुछ दूसरा स्मरण ना की हो और उसके बुढ़ापे में उसका पति आ कारण उसका त्याग कर दे, उसके बाद उस स्त्री का जो सोच होगा वह सुमंत भी कर रहे हैं। कोई ब्राह्मण जीवन भर धर्म का पालन करें और मृत्यु समय इस उम्मीद में पड़ा हो बिस्तर पे कि कोई आकर उसके मुख में गंगाजल डालेगा और उसी समय आकर कोई उसके मुख में मदिरा डाल दे हो, उसके बाद उसको जो सोच होगा सुमंत भी कर रहे। ऐसा लगता है मानो माता पिता गुरु की हत्या कर दिए हो। रात्रि आने पर सुमंत जी अयोध्या में प्रवेश किया। मां कौशल्या के भवन के बाहर रथ को खड़ा किया। पूरी अयोध्या की प्रजा दौड़ पड़ी। सुमंत जी आए हैं। क्यों हो सकता है राम जी आ गए। सुमन जी तो महल में चले गए। अयोध्या की प्रजा दौड़ कर आई और अभी किसी से किसी ने पूछा कुछ नहीं, केवल रथ में लगे घोड़ों को देखा। घोड़े पीछे की ओर मुड़ के रो रहे थे, मानो घोड़े ही बता रहे हैं जिनके लिए आप लोग दौड़कर आए हो ना, वो हमारे साथ नहीं, वो तो पीछे छूट गए। सुमंत जी कौशल्या माँ के कक्ष में गए और जाकर महाराज का दर्शन किया हो है मानो किसी ने चंद्रमा को आकाश से उठाकर धरा पर पटक दिया। शरीर पर मलिन वस्त्र है, ना कोई आभूषण है। बाबा कहते हैं, अरेंज आई सुमन मित्रा दिख का सरा, जाय सोन दा दिक्कत कसरा, अमिया रहे प जन औचंदी, अंदर पीरा, आमिया रैली रा जन औषधि, यार आसन संयम, बना विभूषण नहीं, देना, हाँ, सर नरेंद्र आयाना, लवली वो दानगी वा परेउ भूमि तलाश, निपटा मरी, ये ना परेउ, ये लल निपटाली।
सुमंत जी जाकर महाराज के चरणों में दंडवत करके बोले हैं, जयजीव आपका सुमंत आपको प्रणाम कर रहा है। है सुमंत शब्द सुनाई हुआ ना मानो मरे हुए शरीर में प्राण आ गया। उठ के बैठ गए और तुरंत गले लगाया सुमंत जी को और गले लगाकर महाराज कहते हैं, सुमंत रामा कुशल कहुस था, स्नेह ही कोहरा गुना था। लखनऊ बैठे दे राम कुशल, वो सजावा संदेश ही कोहरा हो ना हो। लखन बैठ ये आने फे मेरी की बन ही सिधार आए के आने तेरी दीवानगी सीधा। छह सौ मैथ्स सिवा लोचन जाए सात सौ छियानवे सूरत सर गीव लो जन औषधि सोनत सचिव वन लो जल कल। सुमंत जी ने कहा, जय जीयू सुमंता आपको प्रणाम करता है। महाराज गले लगाए, कहे सुमंत कुछ मत बताओ, पहले मेरा आराम कुशल है ना सुमन? रामकुशल कहून सख हंसने ही कहा है, राम लेकर आए हो ना कि वन में छोड़ के चले आए। महाराजा नेता ना कहा तो सुमन जी के नेत्र सजल हो गए। सुमंत जी की आंखों में आंसू देखकर चक्रवर्ती जी बोले, सुमंत मौन मत धारण करो, शीघ्र बताओ रामकोला ये होना, तुम बोलोगे नहीं तो मेरा प्राण निकल जाएगा। सुमन सुमंत जी का है महाराज, आप धर्मपुर इन हैं, ज्ञानी है, राम को आपके अलावा अच्छे से कौन जानता है। प्रभु मैं तो आया, राम नहीं आपने। पहले दिन हम लोग प्रभु तमसा नदी के तट पर रुके, दूसरे दिन रात में श्रृंगवीरपुर में विश्राम भैया, तीसरे दिन सवेरे मैं कहता रहा है क्या नाथ की वापस चलिए प्रभु, वापस चलिए। बरबस राम जी ने मुझे बेकार कर दिया, रामवीर तो भेज दिया, लेकिन मैं बैठा रहा छिपकर और देखते देखते राम जी मेरे आंखों से ओझल हो गए। प्रभु महाराज सोने की राम नहीं आया, इतना सुनते ही प्राण यहाँ आके फंस गए उनके कंठ में, इंद्रियां शिथिल हो गई, शरीर ठंडा होने लगा। कौशल्या मैया ने महाराज के स्वरूप को देखा, तुरंत अपनी आंसुओं को पोंछा और कहा, महाराज आप धीरज रखिए। प्रभु ऐसा लग रहा है मानो ये अयोध्या ही आज जहाज बन गई है और उसी अयोध्या रूपी जहाज में आज ये पूरा परिवार बैठा हुआ है प्रभु, और ये जहाज राम के रूप में रहा है और आप ही इस जहाज के खेवनहार है नाथ। नाम को चलाने वाला ना रहे ना तो नाव को डूबने से कोई बचाने वाला नहीं मिलेगा। राम तो चला गया, आप भी यदि छोड़ के चले जाओगे तो हम अनाथों का क्या होगा संसार में। प्रभु आप धीरज रखिए, अभी मैं कहती हूँ चौदह वर्ष बाद राम स्वयं आकर आपके चरणों को दंडवत करेगा। महाराष्ट्र कहते हैं कौशल्या है, आज धीरज नहीं, आप मुझे उस अंधे माता पिता के श्राप की सुधि आ रही। उस अंधे माता पिता ने श्राप देते हुए कहा था मुझे दशरथ, जिस प्रकार पुत्र के वियोग में हम मर रहे हैं, एक दिन अपने पुत्र के वियोग में तुम भी मरोगे, लेकिन हमारे पुत्र की तुम मृत्यु हो गई है। तुम्हारे बेटों की मृत्यु नहीं होगी, लेकिन तुम इतने बड़े अभागे होंगे कि जब तुम मरोगे ना तो चार में से एक भी पुत्र तुम्हारी आँखों के सामने नहीं होगा। ये तुम्हारा दुर्भाग्य, राम। तुमको देखे बिना मैंने बहुत झेली है। हे लक्ष्मण, आपको देखे बिना मैंने बहुत जी लिया है वैदेही। क्षमा करना मैं आपका अपराधी हूँ। आपको देखे बिना बहुत जी लिया। राम राम, फ़ोन का हीरा। हम कहीं, ये रहा, हम, रा, हम कल ये रात, पर, अनुपारी हरि रघुपर आ तेरह सौ तेरह। गाय आन। सूरत हाँ।